हेलो फ्रेंट्स एक बार फिट से आप लोगा स्वागत है आपके अपनी यूट्ट चैनल में आज जो हम लोग कोश्चन सॉल्फ करेंगे यह फिगर आपके सामने है और इस कोश्चन में कहा गया है कि इस पैरलल टूदा डायमीटर एबी जो कॉर्ड है यह पैरलल है एबी के अपनी जो की डायमीटर है टिक है उसके बाद आज़े एक कोश्चन में कहा गया है एंगल B, C, D मतलब ये एंगल इसका मेजर है 50 डिगरी और उसके बाद कोश्चन में पूछा गया है कि एंगल B, D, E का वैल्यू कितना होगा मेजर कितना होगा यह हम लोगों को बताना है तो चलिए इस question को solve करते हैं, friends इस figure में आप देख सकते हैं कि O, B एक radius है, हम लोग क्या करेंगे, O और D इसको मिला देंगे, O, D को मिला देंगे, construction करेंगे, ठीक है, O, D भी एक radius हो गया, अब O, B, D ये एक triangle form हो गया, जिसमें O, B और O, D दोनों equal होगा, क्योंकि दोनों ही radius है, ठीक है, अब हम लोग देख सकते हैं, कि angle B, C, D, 50 degree है, तो हम लोगों ने, पिछले वीडियो में, एक theorem के बारे में जाना था, वो theorem क्या था, कि अगर, same arc से, ये arc आप देख सकते हैं, D, B, अगर same arc से, center पर angle बनता है, और circle के circumference पे, किसी भी point पे, अगर angle बनता है, तो center वाला जो angle होगा, circumference पे बनने वाले angle से, दोगना होगा, इसका मतलब है, ये अगर 50 degree है, तो ये कितना होगा, 100 degree है ना, दोगना, ठीक है, angle B, C, D equals 50 degree, ठीक है, then angle B, O, D equals 2 into 50 degree equals 100 degree, ठीक है, तो ये angle होगया, 100 degree का, अब हम लोग देख सकते हैं, B, O, D में, ये side और ये side equal है, क्योंकि, दोनों ही radius है, ठीक है, तो दो side equal होने पर triangle, isocells triangle हो जाता है, तो isocells triangle में equal sides के सामने वाला angle, मतलब O, D के सामने जो angle बन रहा है, ये बन रहा है, O, B, D, और O, B के सामने जो angle बन रहा है, वो बन रहा है, O, D, B, ये दोनों angle equal होगा, equal sides के सामने वाला angle equal होता है, तो ये दोनों angle भी equal हो गया, तो हम लोग, in triangle B, O, D, देखते हैं के angle B, O, D, plus angle O, B, D, plus angle O, D, B, equals 180 degree, क्योंकि triangle के तीनों angle का सम 180 degree होता है, तो angle B, O, D, का value केतना है, 100 degree, 100 degree plus angle O, B, D, plus angle O, D, B, की जगा हम लोग angle O, B, D, लिख सकते हैं क्योंकि ये और ये angle दोनों बढ़ाबर है, तो इसकी जगा हम लोग फिर से यही लिखे देंगे, angle O, B, D, equals 180 degree, अब हम लोग देख सकते हैं कि दो बाढ़ हो गया angle, O, B, D, तो 2 angle O, B, D, equals 180 degree, और इसको हम लोग उस साइड ले जाएंगे, तो माइनस 100 degree, ठीक है, तो ये हो जाएगा, 80 degree, दो बाढ़ angle O, B, D, मिलके होता है, 80 degree, तो angle O, B, D, equals 80 by 2, degree equals 40 degree, ठीक है, तो इस angle का value हो जाएगा, 40 degree, इसी तरह इस angle का भी 40 degree होगा, क्योंकि ये दुनों angle बढ़ाबर है था, आप लोग देख सकते हैं, 140, 40, 180 degree हो जाएगा है, अब जैसा कि हम लोग अब question पर आते हैं, question में कहा गया था, कि D, E और A, B parallel है, तो D, E और A, B जब parallel होगा, तो ये transversal हो जाएगा, B, D, क्योंकि ये दुनों parallel है, तो ये transversal हो गया, तो angle O, B, D, और angle B, D, E, ये दुनों angle क्या हो जाएगा, ये angle और ये angle alternate angles हो जाएगा, तो alternate angles दोनों ये और ये parallel है, A, B और D parallel है, तो alternate angles equal हो जाएगा, मतलब ये भी angle हो जाएगा, 40 degree, इस दिये angle B, D, E equals angle O, B, D equals 40 degree, क्योंकि दोनों alternate angles है, Friends, I hope कि इस वीडियो से आपने कुछ सीखा होगा, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, तो वीडियो को like कर दें, और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe करके, बेल लाकन दबा दें, ताके आपको इसी तरह की interesting वीडियो का notification मिलता रहे, क्यात।